देखो इस वीडियो के अंदर में अपकमिंग 5 SUV कारों के परे में डीटिल में बात करूँगा जो कि इस साल तक इंडियन माकेट में लाउंच हो जाएगी हाला कि इसमें से एक दो कार एस ही है जो कि लाउंच होने के बाद डफिनेटली तबाही मचाने वाली है जिस तरह से इंडियन माकेट में XV7 double ने इसके अलवा MG Aster ने तबाही मचा के रखी है similarly ये कार इंडियन माकेट में आने के बाद डफिनेटली तबाही मचाने वाली है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कर देना एंड तक देखना बहुत इंडियन माकेट में लाउंच किया जागा वह है है हैवल की F5 Great Wall Motor Company ने एक announcement की थी कि वह बहुत जल्दी पूने में अपनी manufacturing को start करने वाली है और हैवल की जो पहली SUV कार रहने वाल है इंडियन माकेट में वो रहेगी F5 हाला कि हैवल F5 एक 5-seater mid-size SUV कार होने वाल है जिसका मुकाबला क्रेटा सल्टाउस के साथ रहेगा इसके अलावा ताइगुन, कुशक, आस्टर इन कारों के साथ ये कार कंपेट करेंगी इंडियन माकेट में तो यहाँ पर इस कार का जो exterior look है काफ़े अदक कमाल का है दिखने में काफ़े अदक कमाल की लगती है इसके interior में भी काफ़े कमाल के features offer किये जोता है वही हैवल कंपनी इसकार को अगले महिने इंडियन माकेट में लाँच कर सकती है यह expected launch date बताई जा रही है और इसके जो expected price है वो लगबग 10 या फिर 11 लाग रोपे से इसके base model की मत इंडियन माकेट में start हो सकती है जो second position बर काराती है जिसको बहुत जल्दी इंडियन माकेट में launch किया जगा वो है Toyota की RAV4 हाला कि इसको इंडियन माकेट में import किया जगा ना कि manufacture किया जगा क्योंकि Toyota ने ये announcement किया था कि वो इंडिया में manufacturing नहीं करेगी तो यहाँ पर RAV4 को इंडियन माकेट में import किया जगा इसके अलावा Toyota की जितने भी upcoming कारे रहने वाली है उनको तो इंपोर्ट किया जगा या फिर Toyota Company मारती सुजगी कारों को अपनी badging लगा कर इंडियन माकेट में उतारेगी अगर मैं RAV4 की बात करूँ तो इसकार को global market में बहुत ज़्यदा पसंद किया जगा है क्योंकि इसकार का look काफिया तक कमाल का है इसके अंदर काफि कमाल के features भी दिये जगा है और इसके अंदर off-roading के भी बहुत सरे features available है तो इसलिए इसकार को बहुत ज़्यदा पसंद किया जगा है और इसका performance भी काफिया तक तगड़ा है हलाकि Toyota Company इसकार को अगले एक दो महीने के अंदर Indian market में launch करेगी और इसकी जो कीमत रहेगी वो थोड़ी सी ज्यादा ही रहेगी क्योंकि इसको import किया जगा उसकी वज़े से इसके उपर आपको थोड़ा सा extra tax देना पड़ेगा इसके expected price लागबग 20-25 लाग रुपे से शुरू हो सकती है इंडिया में आपको गया लगता है Toyota के इसकार की कीमत कितनी होनी चुई है मुझे comment section में ज़रूर बता देना जो थर्ड नंबर की कार आती है वो है Tata की Sierra हलागे Tata की Sierra एक आइकोनिक कार रही है इसको 2003 में discontinue कर दिया था लेकिन ये अब electric format में बहुत जल्दी launch होने वाली है इसको Tata Company ने एक auto expo में showcase भी किया था कुछ images में screen के ओपर display कर दूँगा हलागे इसके जो exterior look की काफिया दक कमाल करेने वाला है और इसके interior में बहुत सरे premium features देजेंगे Tata Company इस अगार को electric format में इंडिया में launch करेगी तो इसके जो expected range बताई जा रही है वो लगबग 500 km तक बताई जा रही है इन्ही एक single charge में Tata की Sierra 500 km तक चलेगी ये भी काफिया दक कमाल की बात है इसको अगले एक दो महिने के अंदर Indian market में reveal किया जाएगा उसके बाद इसको officially launch किया जाएगा और इसकी कीमत 14 lakh रुपेस से start हो सकती है base model की extra price वही जो 4th number की कार आती है जिसको बहुत जल्द Indian market में launch किया जाएगा वो है हैवल की F7 ये एक 7 sitter SUV कार रहने वाल है इसका मुकाबला Indian market में XV7W के साथ रह सकता है इसके अलाबा Tata की Safari के साथ भी ये compete कर सकती है और इसका जो exterior look के काफिया दक कमाल का है तो यहाँ पर 7 sitter SUV सेगन में और ज़धा competition tough होने वाली है और हैवल कंपनी इस अगार को F5 के बाद launch करेगी पहले F5 को launch किया जाएगा उसके बाद इस अगार को Indian market में launch किया जा सकता है और इसकी expected price लगबग 11 ये फिर 12 लाग रोपे से शुरू हो सकती है बेस मोडल की action price वही जो last number की काराती ही जिसका लोग बेस अबरी से इंतजार कर रहे है वह है next generation Scorpio Scorpio का पिछले 2-3 सालों से टेस्टिंग ही चल रहा है हाला कि महींद्रा कंपनी ने इसके exterior को completely change किया है और इसके interior में भी आपको काफी premium features देखने को मिल जाएंगे यानि upcoming जो Scorpio रहने वाल ही ये काफी premium और काफी high tech features से less रहेगी काफी बढ़िया features इस कार के अंदर offer किये जाएंगे और सभी महींद्रा lovers के लिए हैंपर good news है XAV 7 double ने 5 star ratings हासिल किये है global end cap में तो यहाँ पर महींद्रा की कारों की build college दो हमें पता ही है XAV 3 double के बाद यहाँ पर XAV 7 double को safety में 5 star ratings मिले है तो यह भी काफी अधा कमाल की बात है वही अगर मैं Scorpio की बात को तो Scorpio को अगले साल के starting में इंडियन मकेट में launch किया जगा और इसकी कीमत 10 या फिर 11 अलाग रुपे से शुरू हो सकती है बेगिस मोडल की action prize तो यह 5 SUV कार इंडियन मकेट में बहुत जल्दी launch होने वाली है इन में से आप किस कार का इंतजार कर रहे है मुझे comment section में जरूर बता दिना इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ और परिवार वाल के साथ ज़रूर शेयर कीशिगा मिलते अगले वीडियो में टेलने टेक केर राइड सेब वीरल मेट वेर सेट बेल्ट थांकी सो मच